आज की प्रोटीन रिच डिश देखने के बाद आपको प्रोटीन की जुरुद कभी नहीं पड़ेगी बहुत सारे विवेज ने रिक्वेस्ट किया था कि कुछ हेल्दी और नुट्रिशस डिश में उंके साथ शेर करो तो आज में लेके आयों एक सूपर हेल्दी सालेट जो की है प्रोटीन सालेट बिना टाइम वेस्ट करें चलो इसको बनाते तो प्रोटीन सालेट के लिए एक बाउल में लेंगे बॉइल चने इसको मैंने साथ से आठ गंटे सोक करके बॉइल कर लिया है दीजारक ग्रेट सोर्स वेजटेरियन प्रोटीन सालेक बनाने के लिए इनको एक बाउल में डालेंगे इनको हमें उतना ही बॉइल करना है कि इनकी उपर की लेर ना निकले ये थोड़े खिले खिले दिखें तो मैंने लगबग दो कप चने लिये है अब हम डाल रहे हैं अनदर रिच सोर्स व प्रोटीन पनीर जिसे कि हम सबको पता है पनीर के अंदर प्रोटीन की मातरा भरपूर होती है उसके बाद डालेंगे वन कप चॉप टमैटोस इनको मैंने बारीक बारीक काट लिया है फिर हम डालेंगे अपने सालेट के अंदर चॉप ट अनियन्स उसके बाद बिना चिले नाइसली कट अंडाइस्ट क्यूकंबर विच इस अ गुट सोर्स व फाइबर अब हम डालेंगे रोस्टिट पीनट्स उसके बाद डालेंगे स्प्राउट्स ये अंकुरित मूंग डाल मैंने मार्केट से लिये आप इसको बहुत असानी से घर पे बना सकते हैं डाल को एक रात धिगो के दिन भर सूती कपड़े में लपेट कर रखें आपकी डाल अंकुरित हो जाएगी अंकुरित होने से इसकी प्रोटीन की मातरा और बढ़ जाती है लास्टली डालेंगे इसमें फ्रेशली चॉप्ट कोरियंडर लीज यानि की धनियापत्ता प्रोटीन सालेट की हमारी सभी हाई अन प्रोटीन इंग्रीडेंट्स डल गए हैं इस सालेट में डलने वाली एक एक चीज हमारे लिए बहुत हेल्दी है अब बनाएंगे हम इसके लिए सीजनेंग उसके लिए एक बाउल में लेंगे एक चमच ओलेव ओल ये ओल डालना ऑप्शनल है आप चाहें तो ना डालें ये सालेट को थोड़ा ग्लॉसी लुक देता है and no doubt it is a very good oil as it contains high amount of antioxidants which are very good for us उसके बाद लेंगे एक चमच लेमन जूस अगें अ गुट सोर्स ओ विटामिन C to give it a little tangy taste उसके बाद लेंगे हम एक चमच नमक आदा चमच काला नमक एक चमच चाट मसाला और आदा चमच भुना हुआ जीरा थोड़ी सी काले मिट्ज टेस्ट के लिए and हाँ, black pepper is also a good source of iron अपनी सीजनिंग को अब हम अच्छे से मिला लेंगे इससे हमारा सालेट बहुत ही चटपटा और पैपरी बनेंगा इसको अब हम अपने बड़े वाले बाउल में फिला कर पोर कर लेंगे और उपर से डालेंगे फाइनली चॉप्ट ग्रीन चिली यहाँ पर मैंने दो चोटी-चोटी हरीमिर्च ली है अब सभी चीजों को अच्छे से मिला लेंगे ताकि हमारी सीजनिंग के फ्लेवर हमारे सालेड में अच्छे से मिक्स हो जाएं एक चीज का ध्यान रखें कि हमें सभी वेजिटेबल्स लगबग चने के साइज के ही कट करने हैं और छोली के साथ-साथ इसमें आप स्प्राउटिट काले चने भी डाल सकते हैं अगर थोड़ा कॉंटिनेंटल टेस्ट देना है तो इटालियन सीजनिंग भी डाल सकते हैं तो लोग हमारा प्रोटीन सालेड बनके तयार है फिल फ्री टु एड वट्रेवर यू लाइक जैसे की ड्राइ फ्रूट्स, फ्रूट्स, पॉमिग्रिट जो भी सबजी है फ्रूट आप पसंद करते हैं आप इस सालेड के अंदर डाल सकते हैं हमारा हाई उन प्रोटीन सालेड बनके तयार है चलो इसको टेस्ट करते हैं कि यह बना कैसा जो भी आप सालेड का नाम सुनते होगे तो आपके दिमाग में आता होगा कि कुछ फीका या फिर टेस्टलेस होगा पर इस सेलेड के साथ ऐसा बिलकुल नहीं है क्योंकि इसके नडला है अमचूर, लेमन और सॉल्ट जो कि इसको खूप चटपटा टेस्ट दे रहता है आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाएं, खुद खाएं और दूसरों को भी खिलाएं और जब आप इसको बनाएं तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपकी रेसिपी कैसी बनी है आपको मेरी वीडियो पसंद आएं तो मेरे चनल आशिमास किचन को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना मत भूलें ताकि मेरी सभी न्यू वीडियो की अप्लोड आपके पास उसी वक्त पहुंच आए मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में अंतिल दें तेक केर गुडबाय और हपी कुकिंग विद आशिमास किचन